नमस्कार, Lok Sabha TV में आपका स्वागत है। मैं हूं Pratibimb Sharma और आप देख रहे हैं Saansad Se Samwad। और Saansad Se Samwad में आज हमारे साथ हैं Dilip Saikia, Mangaldoi Assam से बीजेपी के सांसद। पहली बार सदन पहुंचे हैं लोकसभा का चुनाव जीतकर, कैसा महसूस हो रहा है और कैसा रहा पहले सत्र का एक्सपीरियंस?
पहली बार संसद चुन के संसद में पहुंचा हूँ। मैं असम से जो मंगलदई लोकसभा क्षेत्र है, मंगलदई से हम निर्वाचित होके आए हैं। मैं पहले विधायक नहीं था और सांसद भी नहीं थे, पहले बार चुन के आए हैं।
जी।
तो इसलिए सभी जो इतना एक्सपीरियंसेस इस बार संसद में हुआ, पहला पहला एक्सपीरियंसेस है।
जी।
लेकिन मैं राजनीति में अपने आ, संगठन में भारतीय जनता पार्टी के, वो मैं 2002 से मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ एक्टिवली जुड़ा हुआ हूँ। इसके पहले मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के स्वयंसेवक बने 1986 में। उसके बाद मैं 1991 से अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का संस्पर्श में आया हूँ और विद्यार्थी परिषद में करीब 9 साल में पूर्णकालिक प्रसारक के रूप में मैंने काम किया और 2002 में प्रत्यक्ष रूप में भारतीय जनता पार्टी में मैं ज्वाइन किया और भारतीय जनता पार्टी में मेरा अभी तक जो कार्यकाल रहे हैं, ज़्यादातर कार्यकाल में संगठन के साथ जुड़ा रहा।
जी।
पहले मैं युवा मोर्चा का राष्ट्रीय कार्यकारिणी का सदस्य बना इन 2002, फिर 2005-6 में मैं भाजपा के आसाम प्रदेश के जो मीडिया सेल है, मीडिया सेल के कन्वेनर बना।
जी।
उसके बाद 2006 से 2009 तक मैं भारतीय जनता युवा मोर्चा बीजेवाईएम का प्रदेश अध्यक्ष बना आसाम का। 9 से 12 तक मैं भारतीय जनता पार्टी के मंत्री के रूप में 3 साल कार्य किया। उसके बाद फिर 12 से 15 तक फिर से और एक टर्म के लिए मैं बीजेपी के प्रदेश मंत्री के रूप में काम किया।
जी।
उसके बाद 2015-16 में प्रदेश के स्पोक्स पर्सन के रूप में मैंने काम किया और 2017 ऑनवर्ड्स टिल डेट मैं भाजपा के आसाम प्रदेश के महामंत्री के रूप में मैं काम कर रहा हूँ और मैं संघ का स्वयंसेवक तो हुई ही, और संघ का जो तृतीय वर्ष जो प्रशिक्षण नागपुर में होता है, थर्ड एंड फाइनल ट्रेनिंग संघ के, वो नागपुर में मैंने 2004 में तृतीय वर्ष मैंने संघ का प्रशिक्षण वर्क किया है।
अखिल भारतीय परिषद में रहते हुए, एबीवीपी में रहते हुए आपने कोई चुनाव नहीं लड़ा विश्वविद्यालय स्तर का या कॉलेज स्तर का, उस तरीके से?
जी, मैं स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स में तो हमेशा सक्रिय रहा।
अच्छा।
मैं खुद लड़ा नहीं है, लेकिन मैं लड़वाया है। काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स लीडर्स कॉलेज कैंपसेस में, यूनिवर्सिटी कैंपसेस में काफ़ी छात्र नेता को हमने वहाँ चुनाव जिताने के लिए हमने आगे बढ़ाया है। और विद्यार्थी परिषद, क्योंकि वहाँ उस समय थोड़ा इतना संगठन का स्वरूप इतना व्यापक नहीं था, तो छोटा सा मतलब संगठन का स्वरूप था, फिर भी हम लोगों ने कैंपसेस में काम किया और उसका परिणाम भी अच्छा आया।
नहीं था, जी।
गुवाहाटी यूनिवर्सिटी में हो, डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी में हो या सिलचर असम यूनिवर्सिटी में हो, वहाँ भी हम लोगों ने विद्यार्थी परिषद के ओर से कुछ स्टूडेंट्स लीडर्स को अपने छात्र संघ में चुनाव जिता करके अपना जो विद्यार्थी परिषद का जो काम है वो काम करने का हमको एक मौका सौभाग्य मिला था।
जी जी। आ, वैसे तो आसाम बड़े खूबसूरत प्रदेशों में से एक माना जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी बाढ़ की विभीषिका आसाम को लगातार परेशान करती रहती है।
जी।
तो आपका क्षेत्र भी क्या बाढ़ से प्रभावित रहता है?
जी, मेरा आ, मेरा जो संसदीय क्षेत्र है वहाँ पे दस असेंबली आते हैं।
अच्छा।
तो दस में से पाँच असेंबली जो है वो बाढ़ पीड़ित इलाका में आते हैं। हर साल बाढ़ एक आसाम में तो बाढ़ बोलने से आसाम का ही नाम ए फॉर आसाम और बाढ़ में का भी जब प्रसंग आते हैं तो बाढ़ के लिए आसाम जाना जाता है।
जी। जी।
तो बाढ़ के चलते आसाम का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, डेवलपमेंटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, हर साल हर साल हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को रास्ते हो, अपने किसानों के फसल हो, फिर अपना गांव के लोग जो गरीब लोग हैं, जो लोअर मिडिल क्लास लोग है, लोग रहते हैं, उनका बहुत ही क्षति होता है।
जी।
अपने घर से लेकर के अपने जो डोमेस्टिक एनिमल से मर जाता है, फिर अपना बाकी पेडी फील्ड जो है, कृषि क्षेत्र जो है, कृषि भी बहुत व्यापक पैमाने पर नष्ट। इस बार जो फ्लड हुआ है, अभी जो फ्लड चल रहे थे आसाम में, तो उसमें करीब 2.18 लाख हेक्टर एग्रीकल्चर हमको नष्ट हुआ है।
जी।
करीब तीस से ज़्यादा लोगों का मौत हो गया था और 60 लैक्स पीपल अफेक्टेड हुआ था। Out of 33 district 30 district में फ्लड इफेक्ट फ्लड से हमारे क्षतिग्रस्त हो गया था। तो कुल मिलाकर के फ्लड हमारे लिए एक बड़ा नाइटमेयर बन गया है। तो इसको हम काफ़ी दिनों से हम इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन के लिए हम लोग इसका एक रास्ता ढूंढ रहे थे, लेकिन अभी वहाँ का भी डिमांड है कि आसाम के फ्लड, आसाम खाली आसाम का नहीं, आसाम, बिहार, पूरा ये क्षेत्र, बंगाल, पूरा ये पूर्वी क्षेत्र जो है ना, तो पूर्वी क्षेत्र काफ़ी बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र रहा है पहले से भी।
जी। जी। जी।
तो इसलिए ये बाढ़ को अगर हम एक नेशनल कैलामिटीज़ के जो एक यह आता है उसमें अगर हम जोड़ सकते हैं तो बाढ़ हर साल बाढ़ से भारत सरकार बहुत पैसा देना पड़ रहा है, देते भी है, लेकिन इसको एक परमानेंट सॉल्यूशन और बाढ़ के साथ साथ में एक जो भूकटाव है, जो एरोशन है, वो भी एक बड़ा समस्या बन गया है।
जी। जी। जी।
और ये एरोशन खाली आसाम, बंगाल, बिहार का नहीं है, पूरा देश में आप तटीय क्षेत्र में भी जाएंगे तो आप सागरीय क्षेत्र में भी जाएंगे तो वो सब उस जगह पर भी पूरा भूकटाव एक बड़ा समस्या बन गया।
ठीक बात। जी जी।
इसलिए दोनों समस्या, बाढ़ और भूकटाव, ये दोनों समस्या को एक नेशनल एक प्रॉब्लम के तहत, एक राष्ट्रीय समस्या के तहत इसको एक नेशनल कैलामिटी के तहत इसको एक घोषणा करके इसको एक परमानेंट सॉल्यूशन के लिए कुछ बड़ी कदम, जैसे हम वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री बने, पहले बार एनडीए के सरकार हुआ, उस समय एक बड़ा इशू उभर के आए थे, रिवर लिंकिंग।
जी।
ये रिवर लिंकिंग का जो एक सपना वाजपेयी जी का मन में आया था, वो एक बड़ा एक ये जिस आज अगर भारत का मानचित्र आप देखिए,
एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है कहीं ना कहीं, जहां पर सूखे की स्थिति है वहां पर पानी मिल सकता है, और जहां की जहां बाढ़ विभीषिका होती है, बाढ़ से थोड़ा सा राहत मिल सकती है।
टर्निंग पॉइंट हो सकता है। एक जहाँ राजस्थान एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ, वहाँ पानी ही पानी है, मिल सकती है।
लेकिन आपने किसानों की बात कही, आपने फसलों की बात कही है, तो आसाम की जब भी बात होती है तो हम चाय की चर्चा अवश्य करते हैं।
जी जी, चाय के राइट।
तो चाय बागान कितने हैं आपके क्षेत्र में? और चाय बागान की भी जब बात करते हैं तो चाय बागान में काम करने वाले मजदूरों की आ, समस्या भी वहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
तो किस तरीके से आ, उनकी समस्याओं को आप एड्रेस करने वाले हैं या किस तरीके से काम कर रहे हैं?
नहीं, अभी एक तो मेरा क्षेत्र जो है, मेरा क्षेत्र में बहुत ज़्यादा चाय बागान नहीं है, करीब चालीस के आसपास चाय बागान है।
अच्छा।
तो चाय बागान क्षेत्र का जो श्रमिक है उनका तो समस्या आज का नहीं है, सालों से उनका वो एक बहुत ही जर्जर परिस्थितियों में उन उनका गुजारा करना पड़ता है। एक तो है उनका जो डेली वेजेस है, ये डेली वेजेस उसका बहुत कम है, one sixty seven rupees डेली वेजेस एक लेबरर को बागीचा में जो काम करते हैं चाय बागान में वन सिक्सटी सेवन रुपीज़ है।
जी। जी।
तो इस वन सिक्सटी सेवन से पाँच छः सात लोगों का जो पूरा पूरा फैमिली रहता है उसे दिन नहीं निकलता है। तो इसीलिए अभी हम उनको चाय बागान के जो लेबरर्स है जो काम करते हैं चाय बागान में, उसके लिए एक अच्छा एक उसको एक डेली वेजेस देने का तो हम लोग भी बहुत दिनों से उनका भी डिमांड था, हम लोग भी डिमांड कर रहे हैं। अभी अच्छा हुआ फिलहाल इसी सदन में एक वेजेस के ऊपर जो एक राष्ट्रीय एक नीति एक बन गया है।
जी जी।
कल भी हम लोग, कल नहीं, हम इस बार हम लोग सभा में इस बिल को
आपको भी अवसर मिला इस पर बात करने के लिए?
नहीं, मैं मेरा साथी जो लेबर मिनिस्टर है असम गवर्नमेंट में, उनको मौका मिला।
जी जी।
उन्होंने अच्छी तरह से बताया जो लेबर ट्री प्लांटेशन एक्ट और लेबर एक्ट, वो दोनों को इमीडिएटली उसको संशोधन करके एक तो वेजेस का ऊपर, जैसे देखिए आप आसाम में टी लेबरर्स को 167 रुपीज़ डेली मिलता है, लेकिन दिल्ली में एक जनरल अनस्किल्ड लेबरर को हम पाँच सौ अट्ठाईस रुपये मिलता है।
जी। जी।
कहाँ पाँच सौ अट्ठाईस रुपया, कहाँ वन हंड्रेड सिक्सटी सेवन rupees.
और इसके अलावा अलग अलग तरीके के शोषण भी हैं वहाँ पर काम करने वाले मजदूरों के।
जी, शोषण भी है। जी जी।
आ, लेकिन आ, आपने
कुल मिलाकर के चाय बागान को क्षेत्र को अगर आगे उसको स्वास्थ्य की सुविधा, उसके बाद उसको शिक्षा का सुविधा, और हम लोग हमारे सरकार आने के बाद एक तो केंद्रीय सरकार मोदी जी मोदी जी के नेतृत्व में और दूसरा आसाम में सर्बानंद सोनोवाल जी, तो उनके नेतृत्व में सरकार आने के बाद हम लोगों ने काफ़ी प्रयास, पहले का वो दृश्य जो वो अभी आजकल थोड़ा कम देखने को मिलता है।
हाँ। जी। जी, लेकिन कितना महत्वपूर्ण होता है और कितना चुनौतीपूर्ण होता है जब एक जनप्रतिनिधि सत्ता पक्ष से संबंध रखता है।
अभी
क्या अपेक्षाएं, आकांक्षाएं वहाँ के क्षेत्र के लोगों की बढ़ जाती हैं कि भाई ये तो सत्ता पक्ष का सांसद है, ये हमारे लिए ज़्यादा कुछ कर पाएगा?
हम्म एग्जैक्टली आप सही बोल रहे हैं। तो इतना अपेक्षा है लोगों से, एक तो स्टेट गवर्नमेंट बीजेपी लेड है, दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो लोग सोचते हैं कि बीजेपी के सांसद के माध्यम से तो हमारे जितने समस्या है, सालों साल पुराना समस्या है, वो हमको हल कर देगा, ऐसा ही उम्मीद लेकर के हमारे पास आते हैं।
जी। जी। जी जी।
और ये उम्मीद रखना गलत भी नहीं है, लेकिन हम लोग का भी कुछ मजबूरी रहता है। हम लोग भी मतलब सभी साठ सत्तर साल का समस्या अब पाँच साल में आप इसको हंड्रेड परसेंट आप ख़त्म नहीं कर सकते। फिर भी मैंने
लेकिन आपने कुछ चिन्हित किया है, कुछ बिंदु की इन इन क्षेत्रों को प्राथमिकता देनी है, यहाँ पर कार्य पहले करना है, कुछ आपने तय किए हैं?
जी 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 हम लोगों ने काफ़ी एक रोड मैप तो बनाया है। अभी मेरे क्षेत्र में ऐसे तो विशेष करके हम एग्रीकल्चरल सेक्टर है पूरा।
जी।
मेरा जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी दलगांव है, वो दलगांव है, नलबाड़ी है, कमलपुर है, रंगिया है, सिपाझार, मंगलदय, इधर आपको उदलगुरी है, माजबात है, पानेरी है, कलाईगांव है। सेवेंटी परसेंट जो मेरा क्षेत्र है वो इंक्लूडिंग टी गार्डन्स मेरा कृषि प्रधान क्षेत्र है।
हाँ, ठीक बात।
तो इस क्षेत्र को, इस कृषकों को आगे लेके जाने के लिए अभी हम लोगों ने आसाम गवर्नमेंट ने भी एक अच्छा स्कीम शुरू किया है। सभी कृषकों को पाँच हज़ार रुपया देने का एक अच्छा स्कीम, हाँ, एक पाँच हज़ार रुपया देने का, उनको जो एग्रीकल्चरल जो मतलब उसको जो इंस्ट्रूमेंट जो खरीदने के लिए पाँच हज़ार रुपया आसाम गवर्नमेंट में भी देना शुरू कर दिया है।
अच्छा, अच्छा।
सेंट्रल गवर्नमेंट में भी पाँच हज़ार छः हज़ार रुपया देने का एक सालाना शुरू कर दिया है।
छः हज़ार रुपये सालाना। जी जी।
इसीलिए इस फिर आपका इंश्योरेंस, क्रॉप्स इंश्योरेंस का है, किसान क्रेडिट कार्ड है, ये सब भी अभी इम्प्लीमेंटेशन अभी हो रहा है। पिछले बार पिछले सरकार में कुछ हुआ था, लेकिन उसका जो इम्प्लीमेंटेशन जैसे होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ था।
जी जी। आपकी मैंने सुना है कि किसानों के हित की बात है, वो भी फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स अगर वहाँ पर लग जाए तो वहाँ पर जो भी उगाया जाता है, चाहे वो सब्जियाँ हों चाहे फल हों, आ, उनसे निर्मित उत्पाद वहाँ पर तैयार हो पाएंगे, एक बात।
तो जी। जी जी। जी।
और दूसरा, वहाँ रोज़गार की समस्या भी काफ़ी कुछ हल हो पाएगी।
जी जी जी।
जी, उस क्षेत्र में क्या कुछ कदम उठा रहे हैं?
जी। नहीं, अभी हम आ, आ, हमारे क्षेत्र में एक तो हम बिल्कुल इंडस्ट्री, हमारे पूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में इंडस्ट्री का अभाव है। कुछ ऐसा बड़ा इंडस्ट्री तो है भी नहीं है, लेकिन small and medium scale industries भी नहीं के बराबर है। तो अभी हम लोग अभी शुरू कर रहे हैं।
अच्छा।
अभी हमारे रंगिया में एक एप्पल मिल है, एक पोली मिल है, वो उसको अभी रिवाइव करने का एक इशू आ रहा है। वो उसको रिवाइव के लिए असम गवर्नमेंट भी आ, उसके लिए तैयार अभी हुआ है, वो रिवाइव हो रहा है। दूसरा, हम जो फूड प्रोसेसिंग एक इंडस्ट्री, जहाँ हमारे यहाँ फल सब्जियाँ बहुत मात्रा में उत्पादित होते हैं, उत्पादन होता है, तो उसके लिए हम एक अभी मंत्री जी से भी बात किया केंद्र सरकार में, एक फूड प्रोसेसिंग यूनिट, जैसे टोमेटो हमारा काफ़ी मात्रा में होता है, अन्ना अन्ना जो सब्जियाँ है काफ़ी मात्रा में होता है, लेकिन उसको हम स्टोरेज नहीं कर पाता है।
जी।
तो स्टोरेज नहीं कर पाता है तो एग्री जो कृषक है, फार्मर्स है, उसको भी उसका उत्पादित मूल्य सही समय पर नहीं मिलता है।
हाँ, तो कोल्ड स्टोरेजेस भी होने ज़रूरी हैं।
एक बड़ा समय, एक कोल्ड स्टोरेज और उसके साथ साथ में कुछ फूड प्रोसेसिंग यूनिट हम लगाने का हमारा मन में विषय है, इसीलिए और इस विषय को आगे हम बढ़ाएं, क्योंकि फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर जो एम ओ एस है वो आसाम से ही इस बार आसाम मतलब आसाम से ही उनको इस बार मंत्री मिला है।
जी। जी जी। पिछले कार्यक्रम में हमने देखा था आ, मोदी सरकार के आ, बैम्बू को ट्री की कैटेगरी से बाहर ले आए, जिससे अब बैम्बू को काटना आ, आसान हो गया है।
जी। हाँ जी। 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 जी।
उससे भी लाभ मिल रहा है क्या वहाँ के कृषकों को, किसानों को?
जी।
क्योंकि बैम्बू हम लोग बड़ी मात्रा में आयात करते थे, चीन से आयात करते थे, बहुत पैसा खर्च करते थे, वो अब आयात करना नहीं होगा।
जी।
हम आसाम के या फिर नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट्स हैं उनके किसानों से खरीद पाएंगे और उससे बहुत सारे सामान भी निर्मित होते हैं। तो एक बड़ी उपलब्धि है और इस उपलब्धि का क्या लाभ ले पाएंगे क्या वहाँ के किसान?
निश्चित रूप से एक बेम्बू मिशन का एक प्रोजेक्ट तो वहाँ शुरू हो गया है। बेम्बू खाली आसाम के नहीं, हमारे आप जैसे बोला है नॉर्थ ईस्ट के, मेघालय हो, त्रिपुरा हो, मणिपुर हो, मिजोरम हो, बेम्बू एक नेचुरल प्रोडक्ट हो गया है।
जी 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 बिल्कुल।
और उसको अभी ट्री का हिसाब से उसको जो अभी जो ये कर दिया है, तो इससे बहुत फ़ायदा नॉर्थ ईस्ट को होने वाला है।
जी।
और अभी शुरू भी किया है।
जी।
बेम्बू प्लांटेशन का एक बड़ा एक इनिशिएटिव असम में भी शुरू हुआ है और नॉर्थ ईस्ट में भी शुरू हो, हो, हो गया है ऑलरेडी।
जी जी।
तो इसलिए बेम्बू प्लांटेशन से असम के कृषकों के, नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्यों के कृषकों को एक बड़ा फ़ायदा मिलने का एक आशा है, उम्मीद है।
जी जी।
और उसमें हम काफ़ी लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होने का संभावना अभी दिख रहा है।
जी।
और ये बड़ा अच्छा फैसला है मोदी सरकार का। और हम चाहते हैं कि इस बेम्बू मिशन में अधिक अधिक एक फंड एलोकेशन केंद्र सरकार करे।
जी।
हमारे DoNER ministry, development of north east region DoNER ministry है, फिर नॉर्थ ईस्ट काउंसिल है, तो डोनर मिनिस्ट्री के माध्यम से बेम्बू मिशन को अच्छा से एग्जीक्यूट करने के लिए इसको एक अच्छा मतलब फंड एलोकेशन करके उसको बड़ी एक प्रोजेक्ट नॉर्थ ईस्ट के लिए, क्योंकि ये इकोनॉमिकली वायबल है, सब मतलब सभी प्रदेशों में बेम्बू मिलता है और इतना बहुत इसमें ये करने का ज़रूरत नहीं होता है।
जी।
अब बेम्बू लगा देने से ऑटोमेटिक बेम्बू आ जाता है।
हाँ, बहुत ठीक बात। जी जी।
तो ये बेम्बू एक इससे एक अच्छा एक हमारा सामने बहुत बड़ा, बहुत बड़ा।
इसके अलावा हैंडीक्राफ्ट की भी बहुत संभावना है। जी।
आप त्रिपुरा का आप बेम्बू का आप देखिएगा, आप सारा देश में, आप असम त्रिपुरा का, असम में मेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी नलबाड़ी है, नलबाड़ी में एक जापी मिलता है, टोपी टाइप का जो जापी जो होता है ना, अभी कुछ कुछ लोगों ने उसको टोपी बोला, टोपी नहीं है वो, वो जापी है, बहुत अच्छा से डिजाइन करके जापी बना, एकदम टोटली ये एकदम जो असम के जो नलबाड़ी के गांव के लोग जो है ना, जो गांव के लोग एकदम जो अनपढ़ लोग हैं वो लोग बनाता है और इतना सुंदर है।
जी। अच्छा। हाँ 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 हाँ। जी। जी।
उसको फेलिस्टेशन में बाकी घर में लगाने के लिए डेकोरेटिव आइटम्स इतना अच्छा से बनता है। और जापी शिल्प एक अच्छा शिल्प, उसको रिवाइव कर सकते हैं, उसके लिए भी हम अभी प्रयास करेंगे। फिर बाकी फर्नीचर से लेकर के आप बैम्बू से इतना अच्छा अच्छा फर्नीचर अभी बना रहे हैं और आप सीलिंग जो बनते हैं, रूफ बनते हैं, अच्छा अच्छा सीलिंग, अच्छा अच्छा रूफ बैम्बू प्रोडक्ट से बन रहा है, जो बैम्बू जो मतलब आगे आने वाले दिनों के लिए, सारा देश के लिए एक आइडियल, एक एक मॉडल हो सकता है बैम्बू के द्वारा।
जी। जी। जी जी जी। यानी ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले गरीब लोगों को भी इससे अब फ़ायदा होने वाला है बहुत जल्द।
भी
आ, लेकिन एक कनेक्टिविटी पर लगातार ध्यान रहा है।
बहुत जल्द फायदा होने वाला है। जी
अगर पिछले कार्यकाल की बात करें या इस कार्यकाल की बात करें मोदी सरकार के, लेकिन रेल अभी भी वहाँ तक नहीं पहुँच पाई है। क्या आपके संसदीय क्षेत्र की भी बात करें तो क्या वहाँ के क्षेत्रों क्षेत्र के लोगों के लिए रेल की भी डिमांड है आपकी?
जी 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 रेल का तो एक बड़ा मुद्दा है।
जी।
मेरा संसदीय क्षेत्र में मेरा जो हेडक्वार्टर है मंगलदई, मतलब दरंग डिस्ट्रिक्ट, पूरा एंटायर दरंग डिस्ट्रिक्ट जो है रेलवे नेटवर्क से काटा हुआ है। तो हम पहले से लोगों का डिमांड था, क्योंकि वहाँ एक तो कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, दूसरा वहाँ जो कृषि उत्पादित सामग्री इतना बड़ी मात्रा में होता है, तो उसको ट्रांसपोर्टेशन से कृषक को जो लाभ मिलना चाहिए वो रेलवे अगर हो जाता है तो कृषक को भी उसका फ़ायदा, उसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस से लेकर के उसको जितना उसको लाभ कृषि क्षेत्र कृषकों को मिलना चाहिए, वो रेलवे का अगर लाइन बिठाया जाता है तो इससे लाभ होगा।
जी।
लेकिन दुर्भाग्य से मेरा वही दरंग डिस्ट्रिक्ट अभी भी रेल लाइन वहाँ बैठा नहीं पाया है। तो इसीलिए हम इस बार आते ही, इस बार का जो सेशन हुआ, इस सेशन में मैंने मेरा पहला इशू था, मैं मेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी दरंग डिस्ट्रिक्ट को रेल नेटवर्क से जोड़ना है।
जी।
मैंने अपने रेल मंत्री पीयूष गोयल से भी मुलाकात की, मैंने मैटर अंडर रूल थ्री सेवेंटी सेवन में भी ये विषय उठाया है, मैंने व्यक्तिगत रूप में भी रेल मंत्री को चिट्ठी लिखा है और सबसे एक अभी पॉजिटिव रेस्पॉन्स आ रहा है।
जी।
अभी एक सर्वे अभी का ऑर्डर हुआ था, अभी सर्वे फाइनल रिपोर्ट अभी नहीं आया है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ इसी कार्यकाल में, इसी अगले, अगले साल तक उसका पूरा फाइनल एक रिपोर्ट आ जाए और फाइनल रिपोर्ट आने के बाद रेल लाइन बिछाने का जो काम है वो इस, इसी पाँच साल मेरा कार्य, कार्यकाल में ही, पहला कार्यकाल में वो रेलवे लाइन का जो रेलवे नेटवर्क है मेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहाल हो, ये मेरा आशा है। और मेरा आशा नहीं है, ये पूरा मंगलदई जो लोकसभा के अपने जो वोटर्स है, करीब अठारह लाख वोटर्स, एटीन लाख वोटर्स, तो उन लोगों का भी ये आशा है जे जैसे तैसे मंगलदई में रेल नेटवर्क शुरू होना है।
जी। जी। जी जी। आ, अपने संसदीय क्षेत्र के लोगों से मिलना, उनकी समस्याओं को जानना आ, और उनको दूर करने का प्रयास करना, ये महत्वपूर्ण होता है। लेकिन सदन के भीतर, लोकसभा के भीतर उपस्थिति और लोकसभा के भीतर संसदीय क्षेत्र के लोगों की समस्याओं को उठाना, वो कितना महत्वपूर्ण रहा और आपका कैसा रहा पहले आ, क्योंकि सत्रहवीं लोकसभा का भी पहला सत्र था और आपके आ, कह सकते हैं संसदीय क्षेत्र का भी या आपके सांसद बनने के बाद भी ये पहला सत्र था, कैसा रहा पूरा एक्सपीरियंस?
बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत ही एक प्रोडक्टिव सेशन रहा इस, और मेरे को जो कहानी सुनने को मिलता था पहले जी, पहला सत्र तो छोड़िए, दो तीन चार सत्र तक नए सांसदों को बोलने का कोई मौका ही नहीं मिला था।
जी। बोलने का मौका नहीं।
और मेरा सौभाग्य है, और मेरा नहीं पूरे नए जितना सांसद सुन के आए हैं सबका ही शायद सौभाग्य है, इस बार सभी को किसी न किसी मतलब रूप में बोलने का, किसी को जीरो आवर में, किसी को थ्री सेवेंटी सेवन में, किसी को स्टार क्वेश्चन में, ऐसा और कोई विशेष एक जो दिन के विषय में कुछ बोलने को मिला है इस बार।
जी।
तो मेरे को भी इस बार सौभाग्य हुआ, कम से कम अभी तक मैं सिक्स सेवन टाइम्स मैं खड़ा होको होके बोलने का मेरे को मौका मिला है। जीरो आवर में भी दो तीन बार मौका मिला है, फिर थ्री सेवेंटी सेवन में भी मेरे को मौका मिला है, और मेरा थ्री स्टार क्वेश्चन अभी तक लगा है।
जी।
तो कुछ सांसद का तो ऐसा होता है पूरा पाँच साल बीत जाता है लेकिन स्टार क्वेश्चन लिस्ट में उनका नाम नहीं आता है।
जी।
मेरे को अभी तक थ्री स्टार क्वेश्चन का करने का मौका मिला है, और अनस्टार क्वेश्चन के भी अभी तक करीब मैंने पचास से ज़्यादा मेरा क्वेश्चन अभी इस सेशन में मेरा आया है। और असम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अगर किसी का आया है या क्वेश्चन वो जमा किया था तो, तो मेरा ओर से हुआ था।
जी।
तो इसीलिए इस सेशन में मैंने ये इशू रेल का, रेल कनेक्टिविटी का इशू, फिर मंगलदई टाउन में मेरा एक नेशनल हाईवे फिफ्टीन जाता है, टाउन के अंदर से जाता है, तो इस अंदर से जाने के कारण पूरा ये ट्रैफिक जाम हो जाता है, बड़े बड़े जो ट्रक से उसका आवागमन होता है, स्कूल से ऑफिस से बीच में से जाता है ये नेशनल हाईवे फिफ्टीन।
जी।
तो मैंने बार बार पहले लोगों का भी डिमांड था इस नेशनल हाईवे का जो ये जो पोर्शन है सात आठ किलोमीटर जो है इसको बाईपास करके घुमा करके आगे लगा दिया जाता है, तो एक ट्रांसपोर्ट एक जो ट्रैफिक वाला जो इशू है वो भी कम हो जाएगा, दूसरा लोगों को भी एक अच्छा एक परिवेश मिलेगा।
जी।
तो इसलिए एक बाईपास वाला इशू भी हम लोगों ने इस बार उठाया है, हमने उठाया है।
जी जी।
कुल मिला करके एक हमारे पाथोरी घाट एक अच्छा एक हिस्टोरिक प्लेसेस है, 1894 में वहाँ 140 कृषकों ने ब्रिटिश सरकार ने जो उनका रेवेन्यू बढ़ा है उसका विरोध में एक बड़े आंदोलन खड़ा किया था और एक दो दिन के अंदर 140 कृषकों को मार दिया गया था पाथोरू घाट, तो वो 1894 में।
जी।
तो उस पाथोरू घाट का अभी तक सारा देश भर में उसका कोई साइट नहीं बना है। एक हमने डिमांड किया था पाथोरू घाट कृषक विद्रोह जो हुआ उसको एक नेशनल मेमोरियल साइट उसको घोषणा किया जाए और उसको डिक्लेयर किया जाए और उसके हिसाब से उस क्षेत्र को आगे आने वाले दिनों में एक अच्छा एक टूरिस्ट स्पॉट बने, एक कल्चरल एक हेरिटेज का सेंटर बने, उसके लिए हमने इस सदन में। और दूसरा मैंने एक और इम्पोर्टेंट इशू उठाया है इस सेशन में, जो एक पॉपुलेशन पॉलिसी।
जी।
मेरा संसदीय क्षेत्र में आप विश्वास नहीं करेंगे, 2014 में 15 लाख वोटर था, 15 लाख वोटर, और मैंने इस बार चुनाव लड़ा है 2019 में 18 लाख 4,000 वोटर्स। पाँच साल के अंदर तीन लाख वोटर्स का बढ़ोतरी, ये बहुत गंभीर विषय है।
घुसपैठियों का मामला है आपको लगता है?
ये घुसपैठियों का इशू है। उसके बाद फिर जो पॉपुलेशन, अनकंट्रोल्ड पॉपुलेशन जो इशू है, किसी का दस, किसी का पंद्रह, किसी का आठ बच्चा पैदा करता है एक सेक्शन के लोग।
जी।
तो इसीलिए ये इसके लिए मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी से भी कल आग्रह किया, गृह मंत्री से भी आग्रह किया, एक सशक्त एक जनसंख्या कानून, नियंत्रण कानून एक देश, सारा देश के लिए बनाया जाए।
जी।
मेरा संसदीय क्षेत्र तो एक उदाहरण मैंने दिया है, तो एक पॉपुलेशन पॉलिसी इस देश के लिए अगर बनता है तो जनसंख्या का विस्फोटन जो अभी देश के लिए वो बड़ा समस्या बन करके उभरा है, उसको भी हम इसको एड्रेस कर सकेंगे।
ठीक बात है। चलिए, आपने समय निकाला Lok Sabha TV के लिए। दिलीप जी, आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आपने जो आ, आ, वादे किए हैं, आपने जो प्रण लिया है, वो सभी फलीभूत हों, पूर्ण हों। बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
नमस्कार जी।
और Saansad Se Samwad में आज के लिए इतना ही। Saansad Se Samwad में आपसे फिर भेंट होगी। फिलहाल मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन देखते रहिए Lok Sabha TV। नमस्कार।